वंदे Purushottam. श्री श्री ठाकुर जी के जीवन की कुछ घटना। जीवों पर दया एवं वृक्ष लता आदि का दुख अनुभव करना। श्री सतीश चंद ज्वारदार जी लिखते हैं, इसे श्री ठाकुर की बाल्य लीला के पहले यह देखा गया है कि किसी का दुख कष्ट वे सहन नहीं कर पाते थे। कोई मनुष्य या कोई पशु शरीर में उनके सामने आघात मारने से वे अपने शरीर में वेदना महसूस करते थे। कभी कभी किसी के जीव शरीर में किसी के द्वारा आघात पहुँचाने पर उनके अपने शरीर में उस आघात का चिन्ह पड़ते देखा गया है। उनके सामने किसी वृक्ष पर आघात करने या फूल पत्ता तोड़ने से उन्हें कष्ट होता था। कोई कीट पतंग, खटमल, मच्छर तक को भी वे मार नहीं सकते थे या ऐसा कार्य करने के लिए सभी को मना करते थे। वर्तमान में उनकी पर दुख कातरता एवं जीवों पर और भी दया बढ़ गई थी। दूसरे पर दया करने का अर्थ अपने आप पर दया करना। वे दया करने के लिए किसी के प्रति दया नहीं करते हैं। यह उनके स्वभाव सिद्ध कार्य या भाव है। ये पर को पराया नहीं सोच सकते थे। इसलिए किसी के भी प्रति कोई दया का कार्य करना क्या है, अपने प्रति दया करना है। इसलिए दया की गई कहकर दया नहीं करते थे। दूसरे की दुख यंत्रणा को अपनी दुख यंत्रणा कहकर अनुभव करते थे। किसी को भी अपने से अलग समझकर सहायता नहीं करते थे। वह काम मानो दूसरे के लिए नहीं किया गया, बल्कि अपने लिए किया गया, ऐसा बोध रहता था। अच्छा खाद्य, सुरुचिपूर्ण भोजन देखकर रुलाई कभी कभी उन्हें भोजन कराने के लिए सुंदर आसन लगाकर दिया जाता था एवं उनके सामने सुरुचिपूर्ण खान पान सुसज्जित करके दिया जाता था। वे उस समय उन सारी चीज़ों को देखकर क्षुब्ध होकर अश्रुपूर्ण आँखों से कहते थे, हाय हाय, तुम लोगों ने मुझे ठाकुर बनाया है। मैं एक ब्राह्मण का लड़का था, बाद में डॉक्टर बाबू बना, फिर अभी मुझे ठाकुर कहते हो और मेरे लिए इतना बहुमूल्य सुंदर खाद्य पदार्थ सजा कर रख दिया है। तुम लोगों के कितने गरीब भाई कितने स्थानों पर एक मुट्ठी चावल के अभाव में कितना कष्ट पा रहे हैं, वह तुम लोग नहीं देखते हो। सीने में चाकू मारना और एक दिन उन्होंने मेरे घर पर railway supervisor of works Shrish Babu के सामने मुझसे कहा, क्या आपके घर में चाकू है? मैंने कहा हाँ है। उन्होंने कहा, मेरे सीने में मारें, अब बर्दाश्त नहीं होता है। आप लोग दुनिया के लोगों का दुख नहीं देख रहे हैं। घर पर बैठे बैठे सुख से दिन काट रहे हैं। जगत के दुखों को अब मैं बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ। यह कहकर वे आँखों से अश्रु बहाने लगे। उस समय हमने जगत के मंगल कार्य हेतु प्रतिज्ञा की तो वे शांत हुए। ऐसा भाव उनमें अनेकों बार देखा गया। किसी समय श्री ठाकुर के साथ हम लोग हिमायतपुर से काशीपुर जा रहे थे। रास्ते में एक जगह पर देखा गया कि पानी के स्रोत में बहुत से कीड़े बह रहे हैं। उसे देखकर उनका दिल रो उठा और वे आगे नहीं बढ़ पाए। उस समय वे उस पानी में जाकर खड़े हो गए एवं एक एक करके कीड़े को सावधानी से पकड़ पकड़ कर ऊँची ज़मीन पर रखने लगे एवं अनुनय करके बोले, बचाइए भाई, बचा दें इन कीड़ों को। उस समय हम लोगों ने वैसा ही करना शुरू किया। इस कार्य में प्रायः एक घंटा बीत गया। एक दूसरी घटना, बाएँ हाथ के अज्ञात भाव से दाएँ हाथ से दान। बंगला 1326 साल हिमायतपुर ग्राम में कर्मकार ऐसी दुर्दशा में पड़ा कि प्रतिदिन दोनों शाम उसके परिवार वर्ग को अन्न नहीं जुट रहा था। उसकी पत्नी वस्त्र के अभाव में घर से बाहर नहीं निकल पाती थी। उसकी ऐसी शोचनीय अवस्था में परम दयाल से श्री ठाकुर का दिल रो उठा। उसकी सहायता करनी पड़ेगी। यह सोचकर कि उसे सहायता करनी है, पर गुप्त भाव से दान करना होगा। इसलिए वह व्यक्ति जिससे समझ नहीं सके कि इस प्रकार से बंदोबस्त करके उस ग्राम के अपरिचित दो व्यक्तियों को कुष्टिया से बुलाकर उनके द्वारा रात में नौका द्वारा कुछ नए वस्त्र, दो बोरे चावल एवं तदुपयुक्त दाल, तरकारी, लवण, तेल इत्यादि उस व्यक्ति के घर पर भेजे गए। वे उस घर में जाकर कौशल से उन सारे द्रव्यों को उस व्यक्ति को देकर अपना परिचय गोपन रखकर वहाँ से चल पड़े। कौन किसके द्वारा उसे ऐसी परम दया कराई है, वह अनेक दिनों तक किसी ने नहीं समझा। बाद में समझा कि उसी दयाल ठाकुर के सिवाय देश में ऐसा दयाल और दूसरा नहीं है। उस समय घटना की जानकारी मिली, गुप्त दान और भी किए गए। ग्राम के चौधरी महाशय की प्रायः सहायता करनी पड़ती थी। अर्थाभाव में वे अति कष्ट से सपरिवार समय बिता रहे थे। एक दिन उन्होंने श्री श्री ठाकुर के निकट आकर अत्यंत दुख की बात कहते हुए सहायता की प्रार्थना करके भद्र व्यक्ति ने कहा, कल भी उनका भोजन नहीं हुआ है। ऐसी बातें सुनकर श्री श्री ठाकुर के दिल में बड़ी व्यथा पहुँची। वे तो अभी ऐसा कोई अर्थ उपार्जन नहीं करते हैं, क्या करेंगे? कोई उपाय नहीं देखकर श्री श्री वधु माता ठाकुरानी के निकट जाकर सारी बातें बताकर कुछ मांगा।
उस समय उनके पास कुछ नहीं था, इसलिए वे दोनों कानों के सोने की दो बालियाँ लेकर गोपन में उस भद्र व्यक्ति को देकर बोली, इन दोनों को बेचकर भोजन की व्यवस्था करें। श्री श्री जननी उस मामले को जान पाने पर किसी व्यक्ति के द्वारा दो रुपए देकर कान की दोनों बालियों को लौटाकर श्री श्री बधु माता को दिया। एक और घटना, अपना एकमात्र पहनने वाला वस्त्रदान। एक दिन एक स्त्री ने आकर कहा, बाबा, मुझे एक वस्त्र दें, मुझे बिल्कुल वस्त्र नहीं है, लाज नहीं बचा पाती हूँ। उन्होंने कहा, मेरे पास तो रुपए पैसे नहीं हैं जो तुम्हें दें, और मेरे पास दूसरा वस्त्र भी नहीं है जो तुम्हें दे सकूँ, पर मेरे पहनने वाला एक वस्त्र है, उसे दे सकता हूँ। रमणी ने उसे ही देने की प्रार्थना की। उन्होंने एक मोटी ओढ़ने वाली चादर उस रमणी को प्रदान किया। तत्पश्चात उस संवाद से अवगत होकर जननी ने उसे घर से एक वस्त्र लाकर प्रदान किया, जिससे उसका पहनने वाला कार्य चला। जय गुरु। सातवती मार्च 2007, पेज संख्या 19 और 20 से। जय गुरु।